हेलो, नमस्कार, आदाप, सस्रिया काल, गुड मॉर्निंग दोस्तों, जियस वाले भई, आपका हारदिक स्वागते हो, मैं भी नंदन करते हैं, तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर करेंट अफेर्स की एक सीरी चला रहे हैं, जिसमें 2023 का पूरा निचोड दिया गया है, दोस्तो साड़े 800 कॉष्चनों के माध्यम से, तो दोस्तों आने वाला कोई भी एक्जाम होगा, चाहे वो आरो यारो का हो, UPPCS का हो, Police Constable का हो, SSTGD का हो, या कोई भी एक्जाम हो, आने वाले 3-4-5 महीनों में जो भी एक्जाम होगा, जिसमें भी करेंट अफेर्स पूछी जाएग जिसमें हम लोग अगले 300 कॉष्चन कवर करेंगे, तो दोस्तों आप लोगों के लिए मच्ट है, ये सारे सेक्शन को देखना और वाच करना और ध्यान से देखना और रिवीजन करना बार बार, तो दोस्तों उम्मीद करते हैं, आप सेशन को पसंद कर रहे होंगे, अब ब हिला आधिकारी कौन बनी है, तो भğया सियाचिन है, कैलाश मान सरोवर के पास में है, तो कैलाश मान सरोवर पे शिवजी होते ही है, तो गैप्टन शिवा चावहान होती है, ने किसकी अदहच्छता में लदाग की संसकृति और भाशा की रक्षा के लिए एक विशेश समित का गठन किया है तो संस्कृति और भाषा की अर्दक्ष्टा करने के लिए संत जी ही होंगे नित्यानंद राय जैसे लोग होंगे है कि नहीं पांसो तीनवा है राश्टपती दुरापदी मुर्भू ने राजस्थान में कहां SJVN Green Energy Limited की 1000 मेगावाट की 100 उर्जा पर्योजना की अधार शिला रखी है तो वो कहां रखी है तो वो B का निर में रखी है ठीक है पांसो चारवा है हाली में यूरोप के पास्पोर्ट मुक्त शेंगेन छेतर में शामिल होने वाला यूरो मुद्र अपनाने वाला बीस्वद देश कौन बना है तो वो प्रोएशिया बना है 505 वा है हाइड्रोजन ट्रेंज शुरू करने वाला जर्मनी के बाद दुनिया का दूसरा और एशिया का पहला देश कौन वो डॉक्टर विने प्रकास सिंग ने समाला है 507 है दुनिया भर में साल 2023 को किस वर्ष के रूप में बनाया गया बहुत बार बता चुके है इसको अंतरराश्टी बाजरा वर्ष या इंटेनेशनल मिलेट इयर्स बनाया गया है ठीक है इंटेनेशनल इयर ओफ मिलेट्स ठीक पांसो अठवाए हाली में भारत को बारत का किस देश के सात मुक्त वियापार सम्झ़ुता लागू हुआ है तो मुक्त वियापार सम्झ़ुता भारत का इधराश्टेलिया के साथ लागू हुआ है 5になje हाली में सीमा सुरक्षा बल B.S.F. ने किस नाम से अपना मोबाइल ए तो मांग देचु हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को सौपा गया है। पांसो बारों है, हाली में किस IIT ने कृत्रिम दिल त्यार किया है, जिससे हिर्दय का प्रत्यारों पढ़ों सके। दोस्तों दिल है, शरीर का अंग है, तो एक शरीर का अंग कानपूर में भी है, तो ये IIT कानपूर हो जारा है इस कानपूर, दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जितने भी ये पढ़ें न, AIIT वाले इसमें सारे में सारे अभी तक लगबग AIIT मदरासांसर मिला है दोस्तों एक ये वाला कोश्यन है जिसमें IIT कानपूर मिलना भी चाहिए क्योंकि इसमें दिल की बात हो रही है तो कानपूर मिल गया उसमें हाली में उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिशनर कौन बनी है तो उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिशनर बनी है लक्षमी सिंग पांसो चौदावाँ होगे हाली में भारत और जापान के वाई सेनाओ के बीच किस नाम से युद्धाब्यास होता है बहुत इंपोर्टन दोस्तों तो यह 9 सेना के बीच में होता है 515 भारत नेपाल संयुक दुवार्शिक प्रशिक्षन अब्या सूर किरन सोलवा का आयोजन कहां किया गया है तो सूर किरन नेपाल के साथ होता है और साल जंडी में हुआ है इसका आयोजन ठीक है इंपोर्टन द्यान देना है 516 ते किस दिगज पूर्व एथलीट को संसद के उपरी सदन मतलब राज सभा में उपाधधक्ष के पैनल में नामित किया गया है तो PT पुशा है दोस्तों 517 हाली में किस नाम से हो गोवा में भारती ये 9 सेना मारको और US Navy SEAL मारको सील के बीच सातवा सेन अभ्यास हुआ तो दोस्तों मारको सील से कन्फ्यूज मत हो येगा ये नहीं है बहुत इंपोर्टन दोनों को मिलाया गया है तो संगम हुआ है इसका ठीक है संगम अभ्यास है ठीक 518 किस बॉलिवूड अबनेत्री ने कतर में कतर के लुसैल स्टेडियम में फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी 2022 लांच कर ऐसा करने वाली पहली भारतिये बनी है तो कौन बनी है वो दीपी का पादुकौन बनी है दोस्तों अभी हम लोग देखे थे टाइम मैगजिन के कवर पेज़ पर इनकाई फोटो भी आई थी 599 दोहा कतर में आयोजित फीफा विश्यकप 2022 के फाइनल में अर्जेंटीना ने किसे हराकर 36 साल बाद यह खिता है तो किसे हराकर जीता है बेल्जियम को हराकर जीता है 520 प्रो कबड़ी लीग 2022 का खिताब पिंक पैंथर्स ने किसे हराकर जीता पुनेरी पल्टन को पलट दिया इन्होंने ठीक है पासे पिंक पासे पैंथर्स पासे पुनेरी पासे पल्टन है कि नहीं सब देखें मैचिंग मैचिंग 521 हाली में भारतिय मूल के लियो वराड कर किस देश के दूसरी बार प्रधान मंतरी चुने गए तो आयर लेंड के चुने गए ठीक है 522 है भारत ने किसे हरा कर लगातार तीसरी बार नेतर हीनों के T20 विश्कप का खिताब जीता है तो बंगलादेश को जहरा कर जीता है 523 है 2001 में आदिती गोवित्री करके 21 साल बाद मिसेज वर्ड 2022 का खिताब जीतने वाली सरगम कोशल का संबन्द किस भारती राज जिसे है तो जम्मू कश्मीर से है ठीक है इंपोर्टेंट है दोस्तों 524 है कोशन आजाता है हाली में जम्मू कश्मीर के किस निर्माला धेन रेल्वे लाइन पर बनाई गई भारत की सबसे लंबी Escape Tunnel सबसे लंबी Escape Tunnel का निर्माल पूरा हुआ है तो वो बनिहाल कटरा रेल लिंक है ठीक गति शक्ति विशुद्यालेर वडोदरा का पहला कुलादि पति तेल कमपनी, इंडियन उयल कॉर्पोरेशन ने किस नाम से सोलर स्टोब पेश किया है, तो किस नाम से सोलर स्टोब पेश किया है सूर नूतन 58 स्वाए तंबाकु कानून पारिध करने वाला, दुनिया का पहला देश कौन बना है, तो नियुजिलेंड बना इंपोर्टेंट है दोस्तों 539 है मांट्रियल में आयोजित सहींत राष्ट जै विविदता सम्मेलन को 15 के दौरान भारत के किस परियोजना को दुनिया के 10 महत्पूर्ण पहलों में शामिल किया तो जो नमामी गंगे हाली में SpaceX Falcon 9 रॉकेट ने इस नाम से संयुक्त अरब अमीरा द्वारा निर्मित पहले चंग्र अंत्रिक्ष यान का सफलता पूर्वक प्रक्षेपन किया है तो रोर रशीद रोवर बहुत चर्चा में रहा था दोस्तों ठीक है इंपोर्टेंट है 532 भारती ओलंपिक संग आयोए की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है तो पीटी उशा बनी है दोस्तों अभी पीटी उशा जो है राजसभा की जो उपसभापती वाले पैनल था उसमें भी इनकी न्यूक्ती हुई थी दोस्तों ठीक है 533 है इस राज ने अपनी स्वदेशी परजाती वाली गाय बद्री गायन के अनुआनशिक विकास के लिए एक उज़ना बनाई तो बद्री कहा है बद्रीनात कहा है उत्राखंड में है तो बद्री बद्री उत्राखंड हो गया ठीक 534 भार्ती टीवी कलाकार को चंद्र मिशन डियर मून के तहट 2023 में स्पेस एक्स रॉकेट द्वारत चंद्रमा के चारों और चक्कर लगाने है तो ना मांकित किया गया तो देव जोशी है ठीक है देव हैं भाईया तो भी उपर जा सकते हैं यह है कि नहीं और कौन जा सकता है 535 किस देश के डॉक्टर ओगीरात यूनान और डॉक्टर वालिट सलावी को भारत के बाहर गांधीवादी मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए जमना लाल बजाद पुरसकार जो की महात्मा गांधी के पांचोंए पुत्र पहे जाते हैं पुरसकार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है तो लेबनान को सम्मानित किया गया है दोस्तों ठीक है इंपॉर्टेंट है ध्यान देना है अगला कॉश्चन 536 BBC ने वर्ष 2022 की सब सो प्रभावशाली महिलाओं की सूची में इस भारतियों को शामिल किया है तो प्रियंका चोपला, कितांजली श्री और सनेहा जावले जावाले को सामिल किया मतला उपरोक्त सभी को इसमें शामिल किया गया है ठीक है इंपॉर्टेंट है 537 टाइम मेगजिन ने किसे साल 2022 का परसन आफ दे इयर घोशित किया है तो व्लाड मेरी व्लाद मेर जेलेंसकी जो यूकरियन के राशपती इनको और दाइस्प्रीट आफ यूकरियन दोनों को तो बी और सी इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ठीक 537 दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटियम कहां लगाया गया है तो रियल टाइम गोल्ड एटियम हैदराबाद में लगाया है 539 है हाली में रूस में आयोजित वित्ती सुरक्षा के अंतराष्टी ओलंपियाड में किस भारती बैंक ने ए ए जी पुरसकार जीता है तो किस ने जीता है बैंक आउ बढ़ावदाने जीता है मेर में अपने तीसरे हाइब्रिट पावर प्लांट शुरू कर दुनिया की सबसे बड़ी विंड सोलर हाइब्रिट पावर उत्पादक कंपनी बन गई है तो वो अडानी बन गई है अडानी अभी जो है चर्चा में था न काफी बुद्धा जो है 542 है हाली में अंतराष्टी नागरिक उड्डेन संगठन I.C.A.O. द्वारा जारी 187 देशों की ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में भारत किस अस्थान पर रहा है तो भारत 49 में अस्थान पर रहा है 544 है हाली में क्रिश समाधान उपलब्द कराने वाले इस भारती स्टार्ट अप की बोश्टन में प्रिंस विलियम और अर्थ शॉट प्राइस 2022 से सम्मानित किया गया है तो वो ठाती को सम्मानित किया गया है 546 हाली में अमेरिका ने किस नाम से अपने पहले अडवांस नूकलियर बंब वर्शक विमान को लॉंच किया है तो वो श्टील बंबर B21 है इंपोर्टन है ध्यान देज़ेगा A21 नहीं है वो B21 है ठिक इंपोर्टन है 547 हाली में लंदन में आयोजिद ग्लोबल बैंकिंग समिट में भारत के किस बैंक को Bankers Bank of the Year 2022 परदान किया है तो Bankers Bank of the Year Canera Bank को परदान किया गया है 548 हाली किस IIT के शोध करताओं ने एक ओशन वेब एनर्जी कनवल्टर विक्सित किया है जो समुदरी तरंगों से बिजली पैदा करने में सक्षमें तो दोस्तों IIT मदरास अभी बतायते हर जगहन लगवग लगवग IIT मदरास ही मिला है 544 है भारत और किस देश की सेनाओं के बीच बारवा अगनी योध्धा अभ्यास देवलाली महराष्ट में हुआ है तो बारवा अगनी योध्धा अभ्यास किसके साथ हुआ है दोस्तों सिंगापूर के साथ 550 है भारती सेना ने हाली में अपने सबसे बड़े प्रशिक्षन अभ्यास सुदर्शन प्रहार का आयोजन कहां किया है तो सुदर्शन प्रहार का आयोजन दोस्तों जैसल मेर में किया है 591 किस देश की फिल्म नार गेसी ने गोवा में आयोजे तिरपन्वे भारती अंतराश्टी फिल्म महुत्सों में ICFT UNESCO गांधी पतक जीता है तो इरान की दोस्तों अभी जो 2023 का शांती का नोबल पुरसकार किसको मिला है हमारे वीडियो से अच्छी वीडियो आप तो कहीं नहीं मिलेगी किसी भी बड़ी कोचिंग में आप पढ़ लिजिए या किसी भी सुन्दर मैमों से आप पढ़ लिजिए उससे अच्छी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगी दोस्तों आप देखके ही उसको अंदाजा लगा लेंगे दोस्तों उसमें पूरा बैक्ग्राउंड पूरा भारतीयों को कितना मिला है कौन-कौन भारती नामित किये गये है गांधी जी की क्या भूमी का है उसमें पूरा और कैसे जो वरतमान में किन को मिला है 2023 में कैसे शॉट ट्रिक से उसको याद रखना है पूरा बहुत अच्छे तरीक से पता है आपको एक बार में याद हो जाएगा दोस्तों ठीक है 552 में महराश के किस बल्लेबाज ने उत्तर प्रदेश के खिलाप एक ओर में साथ छक्के लगा कर वर्ड रिकॉर्ड बनाया है तो रीतुराज गयक वाल ने बनाया है 553 है आपको ने बिहार के किस शहर में गंगा जलापूर्ती योजना का शुवारम किया गया है तो वो गया में किया गया है 554 तो डवलुएच ने मंकी पॉक्स बीमारी का नाम बदल कर क्या नाम रखा है तो एम पॉक्स रख दिया मंकी पॉक्स ताकी बंदरों की मतलब बंदरों का मानुआ अधिकार का हनन ना हो बंदरों का जानवरा अधिकार का अधन ना हो इसलिए जो है इम पॉक्स रख दिया गया है 555 है भार्दी खाद सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने हाली में किस पशु को खाद पशु में घोशित किया है तो हिमालई याक को 556 उत्राखंड राज के ब्रांड अमबेश्डर कौन बने है तो रिशा पंत को भी बनाए गया और प्रसून जोसी को भी बनाए गया तो बी और सी इसके आंसर हो जाएंगे 557 ते हाली में अगनिकुल कॉस्मोस ने भारत का पहला निजी लॉंच पैट कहां इस्थापित किया है तो वो श्री हरी फूटा में ठीक है 556 ते है पाकिस्तान सेना का नया प्रमुख कोन नुक्त हुए है तो लेटिनेट जनरल असी मुनीर को नुक किया गया है 561 मजगाव डाक शिप बिल्डर्स ने किस नाम से प्रोजेक्ट पंदरा के पहत दूसरा विद्धवनसक जहाज भारती नोसिना को सौपा है तो आई एनस मार मुगाओ 562 राश्पती दुरौपदी मुर्मु ने वर्ष 2021 के लिए किसे तेंजिंग नौर्गे राष्टी सहसित पुरसकार प्रदान किया है तो किसे प्रदान किया है दोस्तों कैटन भावानी सिंग साम्याल को भी शुभम धननजय वनमाली को भी नैना धाकड को भी तो उपरोग तो तीनों को शामिल किया है ठीक है शक्ती अभ्यास नहीं है गरून शक्ती है तो यहां ध्यान देना है गरून अभ्यास भारत फ्रांस के बीश में होता है गरून शक्ती दोस्तों भारत इंडोनेशिया के बीश में होता है इंपोर्टेंट ध्यान देना है तो कहां पर हुआ है इंडोनेशिया के सिलो में 565 से जवाहलाल नहरू वोट अथोरिटी ने किस IIT के सहयोग से समुद्रे जल गुलवत्ता निगरानी स्टेशन विक्सित किया है तो देखे IIT आगया है किस और ये इसका भी अंसर मदरास होगा 566 से विजय हजारे ट्रॉफी में टेमिल नाड़ ने किस के खिलाफ 50 सो और में 506 रनों का स्कोर बनाया जो लिष्ट एक क्रिकेट में वर्ड रिकॉर्ड है तो वो अरुनाचल प्रदेश है जितना बड़ा नाम है अरुनाचल प्रदेश का ना तो वो चिरन जीवी को सम्मानित किया गया है 566 है तो पेरिस में आयोजित बाट और माप पर 27 सम्मेलन में किस भारतियों को बाट और माप की अंतरराश्टी समिती CIPM का सदस्च चुना गया है तो किसे चुना गया है दोस्तों प्रोफेसर वेलू गोपाल अचंगता को चुना गया है 571 ते किस देश की सामाजी कारकरता फ्रांका मा इह सुलेम योंग को स्वियुक्त राष्ट द्वारा दिया जाने वाला युनेसको मदन जीत सिंग पुरसकार 2022 से सम्मानित किया गया है तो वो कैमरून की हैं दोस्तों ठीक है इंपॉर्टेंट है ध्यान देना है 572 ते हाली में कहां अंतराष्टी गीता महुतसो 2022 का योजन हुए भईया गीता महुतसो है तो कहां होगा कुरुचेतर में ही होगा जहां पर महभारत हुआ था 573 ते हाली राश्पती द्रौपदी मुर्भू ने मेजर ध्यान चंखेल रतन एवार्ट 2022 से किसे सम्मानित किया है तो वो शरत कमल अचंता को सम्मानित किया गया है 574 ते है गोवा में संपन तिर्पणवा भारती अंतराष्टी फिल्म होतसो जब भी आएगा तो उसके होई नहीं सकता ऐसे पूरा थेग है दोस्तों इम्पोर्टन ध्यान दीजेगा 575 वोकल पायर लोगल लोकल लोकल ग्लोबल थीम के साथ न्यू डेली में आयोजित 41 अंतराश्टी व्यापार मिला 2022 किस राज को भागिदार राज का दर्जा दिया गया है तो बिहार को भी दिया गया है जारकन को भी दिया गया है महराश्ट को भी दिया गया है तो इसमें तीनों को दिया गया है इंपोर्टेंट है दोस्तों ठीक है ध्यान देना है 577 ने निम्लिखित में से किसे अरजुन पुरसकार 2022 से सम्मानित नहीं किया गया है तो शरत कमल अचंता को सम्मानित नहीं किया गया है मतलब सीमा पुनिया को सम्मानित किया गया है रमेश बाबू प्रग्या नंदना को पिप सम्मान्द किया गया और निकत निकहत जरीन को भी सम्मान्द किया गया चीक है 578 ते बैंककॉक में आयोजित एशियाई कब टेबल टेनिस टूनामेंट 2022 में पदक जीतने वाली पहली भारती महिला खिलाड़ी कौन बनी है तो मनी का बत्तरा बनी है 579 ते नई दिल्ली में होने वाले शंगाई सहयोग संगठन 2023 की आधिकारिक वेब साइट में किस थीम को लौंच किया गया है तो एक्सेल पुरसकार दोस्तों परिवार नियोजन के नेतिरत के लिए सम्मानित किया गया है 581 ते हाली में इसरो ने पहली बार किस नाम से एक भारती निजी कमपनी स्काइरूट एरोस्पेस द्वारा बनाया गया रॉकेट लौंच किया है इसरो ने पहली बार भारती निजी कमपनी स्काइरूट द्वारा बनाया गया रॉकेट लौंच किया है तो निजी कम विग्रम एश्स को बनाएबUs करूद विक्रम सारा भाई के नाम पर बनायए ठीक है 583 थर्ड है किस राज ने केंडर और राज प्रायोजीत योजना आयें हर दरवाजे तक पहुँचने के लिए एक नया पोल्टर अमर सरकार लॉंच किया है तो अमर सरकार लॉंच किया है दोस्तों पिर पूरा ने लॉंच किया है ठ्यक है Altemis Mission 1 को launch किया है और launch होने वाला है 2024 में Altemis 2-2 ठीक है 586 ते उत्राखंड सरकार ने उत्राखंड High Colt को नेनी ताल से कहा है स्थानी करनिक मंजूरी दिया है तो हल्दवानी में मंजूरी दिया ठीक है इंपोर्टेंट है 587 ते 17 वे ग्रूप of 20 जी टुन्टी शिखर संभेलन 2022 का आयोजन कहां किया गया तो इंडोनेशिया के बाली में किया गया है ठीक 17 हुए जी टुन्टी को ठीक है अभी जो भारत का हुआ है वो तो भारत में हुआ जी टुन्टी का संभेलन है तो बिर्सम उंडा के जम दिन के आउसर पर 15 नौंबर को मनाया गया है 589 अंतराश्टी टेबिल टेनिस महासंग के खिलाडियों को के आयोग में चुने जाने वाले पहले भारती खिलाडी कौन बने हैं तो शरत कमल अचंता बने हैं दोस्तों ठीक 590 अंतराश्टी जापान अमेरिका और आस्टेलिया की 9 से 9 के बीच बहु राश्टी समुद्री अभ्यास मालावार जो होता है उसका 26 संस्क्राण कहां आयोजित किया गया है तो जापान के योको सूपा में आयोजित किया गया है 592 है T20 विश्टप 2022 का विजेता कौन बना था तो इंग्लेंड बना है ठीक है 593 है हाली में भारती मूल के किस नोबल पुरसकार विजेता को बिटेन के महराजा चार्ल्स कृती ने प्रतिष्ठित order of merit से सम्मानित किया है विंकी राम कृष्णन है दोस्तों ठीक है हर जगह है इस समय राम राम हो रहा है 22 जन्वरी है तो 22 जन्वरी को राम मंदिर का गाटन हो रहा है तो order of merit भी राम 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 कृष्णन को ही सम्मानित किया गया है इस आधार पर नहीं सम्मानित किया है कि मतलब एक बात बता रहे हैं कि इससे link कर लेंगे थोड़ा तो याद हो जाएगा दोस्तों ठीक है 594 ते हाली में आसियान का ग्यारवा सदस्देशकौन मना important बता चुके हैं इसको पहले भी तिमोर लिस्ते बना है 595 है हाली में भारत जलवाई परिवरतन की चुनोतियों से निपटने के लिए वन और वनस्पतियों के संगरक्षन से संबनेत किस वैश्विद गटबंदन में शामिल हुआ है तो मैंग्रोव गटबंदन में भारत शामिल हुआ है 596 है हाली में जीवन विज्ञान आकणों के लिए देश का पहला जैविक डेटा केंदर IBDC का अनावरन कहां किया गया तो हर्याना के फरीदाबाद में 597 है हाली में किस देश ने ओलंपिक स्वन पदक विजेता नीरत चोपड़ा को अपना मैतरी राजदूत नियूट किया है तो स्विटजर लेंड ने नियूट किया है 598 है अंतराष्टि मुक्यबाजी संग ने महिला विश्व मुक्यबाजी चेंपियनशिप 2023 की मेजबानी किस देश को सौपी है तो अंतराष्टि मुक्यबाजी संग ने भारत को सौपी है ठीक है 599 है अंतराष्टि मुक्यबाजी ने किस थीम के साथ G20 के नए लोगों का अनावरण किया है तो वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर के नाम से लोगों का अनावरण किया है इंपॉर्टेंट है अलब वसुध है कुटब मुकम की ओधार ना है दोस्तों इंपॉर्टेंट से जो 2023 का पूरा निचोड है उसको बहुत अच्छे तरीके साम लोगों ने कवर किया है तो दोस्तों उम्मीद करते हैं शशन आप लोग इंज्वाई कर रहे होंगे और आने वाले किसे भी एक्जाम के लिए यह रामबान क्लासे चलने हैं जो कर इंट रफेर्स के चलने है दोस्तों क्योंकि objective type के question है और objective type के question आपके exam में भी आते हैं तो दोस्तों बहुत important हो जाता है आप लोग इसको जरूर देखेगा और revision भी जरूर करेगा exam time में दोस्तों ठीक है तो दोस्तों उम्मीद करते हैं session आपको पसंद आया होगा session को like कीजेगा share कीजेगा subscribe कीजेग मिलते हैं अगले session में जय हिन जय भारत